बुद्धि और वाणी के कारक ग्रह बुध बीस फरवरी दो हज़ार चौबीस की सुबह पांच बजकर अड़तालीस मिनट पर शनि की स्वामित्व वाली कुंभ राशि में प्रवेश करने वाले हैं। शनि की स्वामित्व वाली कुंभ राशि में बुध का प्रवेश करना हमारी बारह राशि पर क्या प्रभाव डालेगा, आज हम बारह राशियों में से कर्क, सिंह और कन्या राशि के बारे में चर्चा करने वाले हैं। इन्हें इस समय अवधि में किस प्रकार के परिणाम प्राप्त होंगे और क्या कार्य करना इनके लिए इस समय अवधि में शुभ फलदायक रहने वाला है, तो आप यह सब जानने के लिए वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहें। और जो नए व्यूअर्स चैनल पे है, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सर्वप्रथम बात कर लेते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए बुध तीसरे और बारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में अनिश्चितताओं और आयु के अष्टम भाव पर बुध गोचर करेंगे। यहाँ पर बैठे हुए बुध की सप्तम दृष्टि आपके वाणी, कुटुंब और संचित धन के द्वितीय भाव पर रहेगी। बुध का यह गोचर आपको अप्रत्याशित स्रोतों से या पैतृक संपत्ति से लाभ दे सकता है। साथ ही आप शेयर बाजार या सट्टेबाजी के माध्यम से भी धन अर्जित करने में समय अवधि में कामयाब रहने वाले हैं। यह गोचर आपका स्थान परिवर्तन भी करवा सकता है, जिसका असर आपके जीवन पर इस समय अवधि में दिखाई देगा। बुध का यह गोचर आपके लिए कई प्रकार के सरप्राइज इस समय अवधि में लेकर आ सकता है। करियर के लिहाज से इस समय अवधि में आपका रवैया कार्य के प्रति ईमानदार और समर्पित रहने वाला है। आप इस समय अवधि में अपने काम में बेहतरीन प्रदर्शन कर पाएंगे। यह गोचर आपको प्रमोशन या किसी प्रकार का इंसेंटिव दे सकता है। अगर आप व्यापार करते हैं तो व्यापार में आपको अप्रत्याशित लाभ हो सकता है, जिसकी आपने उम्मीद नहीं की थी। इस दौरान आप अपने प्रतिद्वंदियों को कड़ी टक्कर दे पाएंगे। हालांकि आपके प्रतिद्वंदियों में जरूर इस समय अवधि में वृद्धि देखने को मिल सकती है, जिसके कारण कभी-कभी मुनाफे में कमी देखने को मिलेगी। अगर प्रेम जीवन की बात करें तो जीवन साथी का भरपूर सहयोग आपको इस दौरान मिलेगा, जिसके कारण आपका उनके साथ रिश्ता मधुर रहने वाला है। इस समय अवधि में आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं घूमने का प्लान बना सकते हैं। हालांकि स्वास्थ्य के लिहाज से आपको थोड़ी सतर्कता इस समय अवधि में बरतनी होगी, क्योंकि किसी प्रकार की एलर्जी या पैरों में दर्द जैसी शिकायत इस समय अवधि में आपको हो सकती है। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए बुध स्तोत्र का नित्य पाठ करें। बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए बुध दूसरे और ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल की अवधि में दाम्पत्य जीवन और व्यवसाय में साझेदारी के सप्तम भाव पर बुध गोचर करने वाले हैं। ऐसे में Budh Ka Kumbh Rashi Me Gochar होना आपको नए लोगों के संपर्क में आने और नए दोस्त बनाने का अवसर देने वाला है।
अगर आप व्यापार करते हैं तो आप अपने दोस्तों और बिजनेस पार्टनर की सहायता से पैसा कमाने में कामयाब रहने वाले हैं। करियर के लिहाज से आप जितनी मेहनत करेंगे उतनी अधिक सफलता आपको इस दौरान प्राप्त होगी। आपको कार्य क्षेत्र में सहकर्मियों और वरिष्ठों का भरपूर सहयोग प्राप्त होने वाला है। आप अपने सीनियर्स की नजरों में अपनी पहचान बनाने में भी बुध के इस गोचर के दौरान कामयाब रहेंगे। आर्थिक दृष्टिकोण से बुध का यह गोचर आपको अच्छा खासा लाभ देकर जाएगा। यह गोचर आपके बचत करने की क्षमता में भी वृद्धि देगा। ऐसे में आप पर्याप्त मात्रा में बचत भी कर पाएंगे। आप इस दौरान अच्छी रिटर्न वाली योजनाओं में भी कहीं बड़ा निवेश कर सकते हैं, जिसका फायदा आपको आगे चलकर मिलेगा। यह गोचर आपके जीवन में संतुष्टि को बढ़ाएगा। अगर प्रेम जीवन की बात करें तो आप इस गोचर काल के दौरान अपने पार्टनर के साथ खुशहाल रिश्ते का आनंद लेते हुए नजर आएंगे। आप दोनों के बीच रिश्तों में उचित मूल्यों की स्थापना कर सकते हैं। आप अपने जीवन साथी के दिल में अपनी एक खास जगह बना पाएंगे। बुध का यह गोचर आपको अच्छा स्वास्थ्य भी देने वाला है, जो आपके उच्च जीवन शक्ति और उत्साह का परिणाम होगा। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए छोटे बच्चों को बुधवार के दिन किसी प्रकार का उपहार जरूर दें। बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि के लिए बुध पहले और दसवें भाव के स्वामी होते हैं। इस समय अवधि के दौरान यह आपके रोग ऋण रिपु के छठे भाव पर गोचर करने वाले हैं। बुध के इस गोचर काल की अवधि में आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति जरूर सावधान रहना होगा। अच्छा स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए आपको निरंतर प्रयास जारी रखने होंगे। इस दौरान आपको तनाव या पैरों में दर्द की शिकायत हो सकती है। जो जातक नौकरी करते हैं तो उनके भीतर इस समय अवधि में काम को अच्छे से करने की भावना दिखाई दे सकती है, लेकिन हो सकता है इस समय अवधि में आपके मन में नौकरी बदलने का विचार भी मन में आए। करियर के क्षेत्र में इस गोचर के दौरान आप अपनी मौजूदा नौकरी में संतुष्ट नजर ना आए। इसी कारण की वजह से आपके मन में नौकरी बदलने का विचार आ सकता है। आर्थिक जीवन के लिहाज से आपके ऊपर जिम्मेदारियों का बोझ अधिक बढ़ सकता है, जिसको पूरा करने के लिए इस समय अवधि में किसी प्रकार का ऋण या आप लोन ले सकते हैं। इन्हीं कारणों से आप इस समय अवधि में धन संचित नहीं कर पाएंगे, जिसके कारण आपके संतुष्टि के स्तर पर गिरावट देखी जाएगी। अगर प्रेम जीवन की बात करें तो आपको अपने रिश्ते में तालमेल बैठाने के लिए अधिक प्रयास करने होंगे, तभी आपको अपने रिश्ते में सौहार्दपूर्ण भावनाएं देखने को मिलेंगी। साथ ही आपको धैर्य के साथ चलना भी आवश्यक है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से इस समय अवधि में आपका स्वास्थ्य औसत रहेगा। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए बुध के बीज मंत्रों का नित्य एक सौ आठ बार जाप करें। तो यह था Budh Ka Kumbh Rashi Me Gochar, जिससे हमारी कर्क, सिंह और कन्या राशि इस प्रकार प्रभावित होगी। उम्मीद करता हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी।
जो भी दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिए, जिससे चैनल पर अपलोड होने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और आप वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।